Good morning everyone, welcome to Learnology. उम्मीद है सब लोगों का जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छा चल रहा है। जैसे कि तुम सभी को पता है कि सामने ही ssc का एग्जाम आने वाला है, ssc CHSL और CGL, और दो एग्जाम को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे हमने दो सीरीज़ लॉन्च किया है चैनल पे। दो सीरीज़ चल रहा है, एक तो चल रहा है previous year question of GK general awareness का, हम एमसीक्यू के थ्रू पढ़ रहे हैं, और दूसरा क्या चल रहा है, दूसरा मैथ्स का सेशन चल रहा है चैप्टर वाइज। आज हम कौन सा चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं, आज हम डिस्कस करने वाले हैं time and work. Time and work आज हम डिस्कस करेंगे। Time and work का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जो कि mostrepeated क्वेश्चन है, उसके थ्रू हम कुछ कॉन्सेप्ट जो कि बहुत बार जिन कॉन्सेप्ट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए वो देखेंगे और time and work चैप्टर को समझेंगे। ठीक है, सात से आठ क्वेश्चन हम लोग करेंगे आज के सेशन में, सब अलग अलग, सब बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम लोग देखेंगे जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Time and work से अगर क्वेश्चन आएगा तो इन सब कॉन्सेप्ट में से ज़रूर एक क्वेश्चन आएगा। तो चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, क्योंकि ये जो सीरीज़ है ये सीरीज़ कंटिन्यू चल रहा है, पूरा मंथ चलेगा। एग्जाम जब तक नहीं आएगा, एग्जाम के वक्त भी चलेगा, एग्जाम के वक्त में हम लोग एनालिसिस भी करेंगे। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करते हुए जाना लास्ट में, अगर बुरा लगे तो डिसलाइक करते हुए जाना, कमेंट अगर कुछ हेल्पफुल लगे तो कमेंट में वो बताते हुए जाना। ठीक है, लाइक करने से, कमेंट करने से क्या होता है कि थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, देखने से समझ में आता है कि तुम लोगों को ये हेल्प कर रहा है कि नहीं हेल्प कर रहा है। ठीक है, तो ये करते हुए जाना। तो चलो सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेशन स्टार्ट करने से पहले बेसिक कॉन्सेप्ट्स देख लेते हैं time and work का, कि किस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस करके हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कॉन्सेप्ट क्या है, मानो ऐसा क्वेश्चन है कि ए एक काम करता है दस दिन में, बी करता है ट्वेल्व डेज में और सी करता है कितना, फिफ्टीन डेज में। तो तुम्हें क्वेश्चन ये पूछा है कि तीनों एक साथ कितने दिन में काम करेंगे, तीनों एक साथ कितने दिन में काम करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग टेन, ट्वेल्व और फिफ्टीन का एलसीएम ले लेंगे। और एलसीएम हम लोग कैसे लेंगे, हम लोग दो नंबर को लेके लेंगे। जैसे एचसीएफ एलसीएम के लास्ट दो क्लासेस में मैंने दिखाया था कि एलसीएम कैसे लेना है इजीली शॉर्टकट वे में, वो ऐसे हम लोग इस तरीके से एलसीएम नहीं लेंगे, इस तरीके से लेंगे। कैसे लेंगे वो मैंने एचसीएफ एलसीएम में सिखा दिया है, जो लोगों ने नहीं देखा है इधर आई बटन पे प्लेलिस्ट का लिंक है मैथ्स का, वहाँ से जाके देख सकते हो। ठीक है, तो टेन और ट्वेल्व को किससे डिवाइड करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, तो कितना हो गया ये सिक्सटी हो गया। सिक्सटी इंटू फिफ्टीन, फिफ्टीन ही एचसीएफ बन जाएगा, फिफ्टीन से कट जाएगा ये, तो सिक्सटी आ गया क्या एलसीएम। तो हम लोग क्या करेंगे, जो एलसीएम आया है उसी को हम लोग मान लेंगे कि टोटल वर्क सिक्सटी यूनिट क्या है, सिक्सटी यूनिट टोटल वर्क है। ठीक है, अभी हमको क्या करना है, इस सिक्सटी यूनिट, अभी ए अगर सिक्सटी यूनिट काम दस दिन में करता है, ए दस दिन में करता है सिक्सटी यूनिट काम, तो एक दिन में कितना करता है, सिक्स यूनिट। बी कितने दिन में करता है, बी ट्वेल्व डेज में करता है, तो बी एक दिन में कितना करेगा, पाँच यूनिट।
सी कितने दिन में कर रहा है? सी फिफ्टीन डेज में कर रहा है। तो सी कितने यूनिट काम करेगा? चार यूनिट। तीनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा? तीनों एक साथ कितना काम करते हैं एक दिन में? तो छः और दस, छः और चार दस और फिफ्टीन यूनिट। तो फिफ्टीन यूनिट काम होता है पर डे जब ए, बी और सी तीनों मिला के काम करते हैं। तो टोटल वर्क क्या है? टोटल वर्क है सिक्सटी यूनिट। इसको करने में कितना टाइम लगेगा? सिक्सटी बाई फिफ्टीन कर देंगे तो कितना निकलेगा? फोर डेज। तो फोर डेज में जो पूरा काम है वो खत्म हो जाएगा। क्लियर? इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस करके, इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा बहुत चेंज कर करके हम लोग जो सारा क्वेश्चन है आज के सेशन का वो सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या पूछा है यहाँ पे, क्या बोल रहा है? A work can be completed by P and Q in twelve days, Q and R in fifteen days and R and P in twenty days. How many days P alone can finish the work. तो यहाँ पे तुम्हें दोनों को मिला के बोल दिया है। एक क्या बोला है? एक बोला है P प्लस Q कितने दिन में करते हैं? ट्वेल्व डेज में। दूसरा बोला है क्या? दूसरा बोला है Q प्लस R कितने दिन में करते हैं? Q प्लस R फिफ्टीन डेज में। और उसके बाद क्या बोला है? R प्लस P, ये भी कितने दिन में करते हैं? ट्वेंटी डेज में। तो अगर हम इनके एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा? ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन हम लोग किससे डिवाइड करेंगे? तीन से करो, क्या बन जाएगा? सिक्सटी। सिक्सटी के साथ फिर ट्वेंटी मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी और ट्वेंटी कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा एलसीएम? सिक्सटी। तो एलसीएम क्या आ गया? एलसीएम आ गया सिक्सटी। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं? सिक्सटी यूनिट काम अगर P और Q ट्वेल्व डेज में करते हैं तो एक दिन में कितना करते होंगे? एक दिन में पाँच यूनिट। Q और R कितना करते होंगे? चार यूनिट। और R और P कितना करते होंगे? तीन यूनिट। तो यहाँ से हमें क्या मिला? देखो क्या मिला, P प्लस Q पाँच यूनिट, Q प्लस R चार यूनिट और R प्लस P कितना? तीन यूनिट। या यहीं तक मिल गया। सबको अगर ऐड कर दे तो देखो सब रिपीट हो रहा है, दो बार P है, दो बार R, दो बार Q है, तो मैं ये लिख सकता हूँ two into P plus Q plus R. कितने यूनिट काम करते हैं? पाँच और तीन आठ और चार ट्वेल्व यूनिट। तो सिर्फ P plus Q plus R कितने यूनिट काम करेंगे? दो से डिवाइड कर देंगे छः यूनिट। मतलब यहाँ से क्या निकल गया, तीनों एक साथ अगर काम करेंगे एक दिन में तो छः यूनिट काम होगा। अब तुम्हें क्या पूछा है? तुम्हें पूछा है कि P एलोन कितने दिन में खत्म करते हैं, P अकेला काम कितने दिन में खत्म कर पाएगा। तो हमें इन P plus Q plus R में से अगर हम Q प्लस R को निकाल दे तो हमें P मिल जाएगा। तो इसमें से अगर हम माइनस कर दे Q minus R, अगर हम माइनस कर दें इसको तो ये Q Q R R cut जाएगा, तो क्या बचेगा, पी कितने यूनिट काम करता है, पी करता है सिक्स माइनस फोर, दो यूनिट काम करता है पी। पी अकेला दो यूनिट काम करता है एक दिन में, तो टोटल वर्क कितना है सिक्सटी, तो पूरा काम करने में पी को कितना टाइम लगेगा, सिक्सटी बाई टू, कितना टाइम लगेगा, थर्टी डेज। तो आंसर क्या बन गया, आंसर बन गया ऑप्शन सी। तुम लोगों को समझा समझा के किया, उम्मीद है तुम लोगों को क्लियर हुआ होगा पहले वाला जो कॉन्सेप्ट समझा है वहाँ से और इस क्वेश्चन से। इसके बाद जो क्वेश्चन है मैं थोड़ा स्पीड में सॉल्व करूंगा, ठीक है। यही एलसीएम में डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ अगर निकल गया तो, तो तुम लोग थोड़ा समझ लेना, ठीक है। और अगर कहीं पे समझ में ना आए तो कमेंट में ज़रूर बताना। ये प्रीवियस ईयर सेशन है, प्रीवियस ईयर का ये रिव्यू चल रहा है एक सेशन, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा फास्ट करा रहा हूँ। इसके बाद जब time and work फिर से मैं चैप्टर वाइज पूरा पढ़ाऊंगा, जैसे मैंने परसेंटेज पढ़ाया, प्रॉफिट लॉस पढ़ाया, सिंपल इंटरेस्ट पढ़ाया, वैसे अगर जब मैं पूरा चैप्टर वाइज पढ़ाऊंगा तब मैं फिर से धीरे धीरे पूरा डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। अभी थोड़ा स्पीड में करेंगे। यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है 90 men can do a certain job in 16 days working 12 hours per day, then the part of the work which can be completed by 70 men in 24 days working 8 hours per day, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, पूरा काम क्या है। अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या, यहाँ पे क्या फॉर्मूला लगता है, यहाँ पे लगता है M one D one H one, मतलब एम वन से कितने आदमी काम कर रहे हैं ये डिनोट होता है, डी वन से डे डिनोट होता है, एच वन से आवर डिनोट होता है, by W one. W one से क्या डिनोट होता है, डब्ल्यू वन से डिनोट होता है कि कितना काम किया उन लोगों ने, कितना काम किया। अभी यहाँ पे क्या बोला है, यहाँ पे क्या होगा, इक्वल टू क्या होता है, M two D two H two by W two, equal to हो जाता है। इक्वल टू क्यों होता है, क्योंकि जो टोटल वर्क है ना, जो टोटल वर्क है वो वो सिमिलर होता है, ठीक है। अभी इस फॉर्मूले में अगर मैं वैल्यू पुट करूँ, जो जो यहाँ पे बोल दिया मैं, मुझे पहले क्या वैल्यू मिला है नाइन्टी इंटू क्या बोला है सिक्सटीन डेज, कितने आवर्स, ट्वेल्व आवर्स, कितना काम हो रहा है, पूरा काम हो रहा है। तो यहाँ पे डब्ल्यू वन क्या होगा, वन हो जाएगा, वन ही लिख देते हैं। यहाँ पे तुम्हें क्या पूछा है, यहाँ पे तुम्हें पूछा है एम टू बोल दिया है कितना सेवेंटी, डी टू बोल दिया है कितना ट्वेंटी फोर, एच टू बोल दिया है एट, डब्ल्यू टू क्या, डब्ल्यू टू ही तुम्हें पूछा है कि कितना हिस्सा काम कंप्लीट होगा। तो देखो डब्ल्यू टू इक्वल टू मैं क्या लिख सकता हूँ, फिर मैं लिख सकता हूँ seventy into twenty four into eight, नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा ninety into sixteen into twelve, ये नीचे आ जाएगा पूरा। अभी ये जब पूरा नीचे आ रहा है तो काट लो, इस का, काट के देखो कितना आता है, ये आठ आएगा, ये कितना आ जाएगा तीन आ जाएगा, ये आठ से सोलह कट जाएगा, दो हो जाएगा, दो से आठ कट जाएगा, चार, चार से ये कट जाएगा, कितना हो जाएगा तीन, और कुछ नहीं कटेगा तो कितना हुआ सेवन बाई नाइन। तो डब्ल्यू टू क्या है सेवन बाई नाइन, मतलब पूरे काम का कितना हिस्सा कंप्लीट होगा seven by nine part complete हो जाएगा। इजी था, सिर्फ वैल्यू पुट करना था, ये याद रख लेना, ये डायरेक्ट इसको लिख के यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना, इन सब क्वेश्चन का आंसर निकल जाएगा। ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये याद रखना, सिर्फ इसको याद रखना, M one D one H one by W one, M two D two H two by W two, सिर्फ इसको याद रखो, यही से क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद है क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट देखो क्या बोला है, यहाँ पे बोल रहा है A can do a piece of work in twelve days and B can do it in eighteen days. They work together for two days and then A leaves. How long will B take to finish the remaining work? दो दिन काम किया फिर ए चला गया, तो बाकी काम जो है बी को ख़त्म करने में कितना टाइम लगेगा। तो यहाँ पे क्या बोला है, पहले ए बोला है कितना दिन में काम करता है ट्वेल्व डेज में, बी कितने दिन में करता है बोला है, बी बोला है एटीन डेज में। एलसीएम ले लो, कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो ए करता है तीन यूनिट काम, बी कितना करता है दो यूनिट काम। तो ए प्लस बी जब काम करते हैं एक साथ तो कितना यूनिट काम होता है थ्री प्लस टू फाइव यूनिट एक दिन में। अभी वो लोग एक साथ कितना दिन काम किए, दो दिन काम किए, तो दो दिन में कितना यूनिट काम हो गया होगा, दो दिन में five into two ten unit काम खत्म हो गया होगा। अभी रिमेनिंग क्या है, रिमेनिंग क्या है, रिमेनिंग कितना है थर्टी सिक्स था, थर्टी सिक्स से दस गया तो कितना बचा ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स यूनिट काम जो बचा हुआ है वो कौन करेगा, वो बी करेगा। और बी एक दिन में कितने यूनिट काम करता है, दो यूनिट। तो ट्वेंटी सिक्स यूनिट खत्म करने में कितना टाइम लगेगा, थर्टीन डेज। तो आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया ऑप्शन डी थर्टीन डेज। देखो यहाँ से दो तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक तो तुम्हें रिमेनिंग और कितने दिन में खत्म होता है ये पूछ, पूछेगा, और एक पूछ सकता है कि पूरा काम कितने दिन में खत्म हुआ। तो ये थोड़ा देख लेना, जब पूरा काम कितने दिन में खत्म हुआ ये पूछता है ना, तब ऑप्शन में थर्टीन डेज भी डालेगा और उसके साथ दो ऐड करके एक ऑप्शन में फिफ्टीन डेज भी डालेगा। दोनों ऑप्शन इस तरीके से डालेगा, तब जाके फिफ्टीन डेज आंसर होगा जब पूरा काम कितने दिन में खत्म होता है ये पूछेगा, क्योंकि पहले ही दो दिन ऑलरेडी काम हो चुका था, उसके बाद बी को और थर्टीन डेज लगा। तो ये बात याद रखना, फिफ्टीन डेज तब आंसर होगा, याद रखना, क्योंकि तब क्या होता है ये दोनों ऑप्शन, तब ऑप्शन में थर्टीन डेज क्यों डालता है, क्योंकि स्टूडेंट को यही ध्यान में रख रहता है कि रिमेनिंग वर्क निकालना है, वो थर्टीन देखते ही थर्टीन ऑप्शन में भी देख के आंसर मार्क कर देता है। क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से पूछ लेना, ये ssc बहुत करता है, यहाँ पे रिमेनिंग वर्क ना पूछ के बोल देगा टोटल वर्क कितने दिन में खत्म हुआ। तो ये ध्यान में रखना, टोटल वर्क अगर पूछेगा तो ये जो पहले जितना दिन काम हो चुका होगा वो भी ऐड हो जाएगा, ऐड होके आंसर निकलेगा। उम्मीद है क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं।
इसके बाद देखो क्या बोला है नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे बोला है A and B together can complete a work in 3 days. They start together but after 2 days B left the work. If the work is completed after 2 more days, B alone could do the work in. अच्छा, एक बात यहाँ पे बताना ज़रूरी है, अगर जो टोटल वर्क है, टोटल वर्क है, ये टोटल वर्क अगर कांस्टेंट है, टोटल वर्क अगर कांस्टेंट रहेगा तो number of days, number of days और एफिशिएंसी का रिलेशन क्या होता है, एफिशिएंसी का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये लोग एफिशिएंसी का रिलेशन होता है, ये लोग इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब नंबर ऑफ डेज ज़्यादा लग रहा है तो उसका एफिशिएंसी कम है, नंबर ऑफ डेज कम लग रहा है तो उसका एफिशिएंसी ज़्यादा है। एफिशिएंसी मतलब क्या, एक दिन में कितना यूनिट काम कौन करता है। मतलब अगर लास्ट क्वेश्चन के हिसाब से मैं बताऊँ, लास्ट क्वेश्चन के हिसाब से मैं बताऊँ तो वहाँ पे जो यूनिट निकल रहा था ना, ए 3 यूनिट करता है, बी 2 यूनिट करता है, तो ये हुआ एफिशिएंसी। मतलब ए का एफिशिएंसी 3 है, बी का एफिशिएंसी 2 है। तो इस तरीके से एफिशिएंसी मतलब number of unit done, number of unit done in one day, एक दिन में कितना यूनिट काम होता है। ठीक है, ये क्यों बताया, ये इधर काम आएगा क्वेश्चन को छोटा बनाने में। क्यों? क्योंकि देखो ए और बी क्या बोल रहा है, ए प्लस बी एक काम को खत्म करता है कितने दिन में, 3 दिन में। ठीक है, after 2 days B, B left, तो बी चला गया 2 दिन बाद, तो 2 दिन बाद बी चला गया। अगर दोनों एक साथ काम करते हैं तो 2 यहाँ से माइनस कर दो, अगर दोनों एक साथ काम करते हैं तो कितने दिन में काम खत्म हो जाता, ए और बी का काम कितने दिन खत्म करते कर लेते, अगर दोनों एक साथ काम करते एक दिन में खत्म कर लेते। लेकिन अभी बी चला गया, बी चला गया तो ए को कितना दिन लगा, 2 डेज लग गया। और जो काम और एक दिन लगता दोनों एक साथ करते करते तो उसको खत्म करने में ए को 2 दिन लग गया। ठीक है, यहाँ से क्या होगा, यहाँ से मैं ये बोल सकता हूँ कि ए प्लस बी और ए का दिन का रेशियो क्या है, वन इस टू टू है, वन इस टू टू है। तो इस हिसाब से इन लोगों का डेज का रेशियो क्या है, वन इस टू टू है। इस हिसाब से इन लोगों का एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब जो रेशियो होगा वो जो वो एक्सचेंज हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा, मतलब टू इस टू वन बन जाएगा एफिशिएंसी का रेशियो। मतलब ए और बी का एफिशिएंसी अगर 2 होगा तो ए का अकेले का एफिशिएंसी 1 होगा। ठीक है, एफिशिएंसी कम है इसलिए ज़्यादा दिन लग रहा है, एफिशिएंसी ज़्यादा है इसलिए कम दिन लग रहा था। क्लियर है। अभी ए प्लस बी का 2 है और ए का 1 है, तो बी का कितना होगा, बी का फिर टू माइनस वन, बी का एफिशिएंसी भी 1 हो जाएगा, वन प्लस वन टू एफिशिएंसी आ गया। अभी तुम्हें पूछा है B alone can could do the work, A plus B का एफिशिएंसी कितना निकला, 2। दोनों कितने दिन तक काम खत्म कर लेते थे, 3 दिन में। तो टोटल वर्क मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ कि थ्री इंटू टू करके 6 यूनिट।
छः यूनिट में टोटल वर्क यहाँ से निकाल सकता हूँ, यहाँ से निकाल सकता हूँ टोटल वर्क, क्योंकि इन लोगों का एफिशिएंसी मुझे मिला दो, उससे मैं कितने दिन में वो काम खत्म करते उसको मल्टीप्लाई करूँगा, टोटल यूनिट निकल जाएगा। तो टोटल वर्क अगर छः यूनिट है और बी एक यूनिट काम करता है रोज, तो बी को पूरा काम खत्म करने में कितना दिन लगेगा, six by one that is six days. इसको एलसीएम लेके भी किया जा सकता था, लेकिन इस तरीके से रेशियो से करोगे तो बहुत जल्दी खत्म होगा। ये तुम लोगों को समझाने के लिए मुझे इतना लिखना पड़ा, नहीं तो ये क्वेश्चन ओरली हो जाता है। ऐसे देख के हो जाता है कि तीन दिन में खत्म कर रहा था, दो दिन हो गया तो और एक दिन का काम बाकी था, लेकिन दो दिन लगा, मतलब वन इज टू टू, तो efficiency two is to one. A plus B का टू है, ए का वन है, तो बी का भी वन होगा, सिक्स डेज आंसर। इस तरीके से ओरली हो जाता है ये क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। तो कुछ थोड़ा प्रैक्टिस कर लो एग्जाम से पहले, अभी ज़्यादा पढ़ना है, अभी ज़्यादा पढ़ना है, थोड़ा पढ़ लो, थोड़ा प्रैक्टिस अच्छे से कर लो, एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा तो ज़रूर कर पाओगे। और जो दो मार्क्स मिलता है एक एक क्वेश्चन का, वो तुम लोगों को ऑब्वियसली मिलेगा, नेगेटिव नहीं होगा और छोड़ के भी नहीं आना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, A certain number of men can do a work in 40 days. If there were 8 men more, it could be finished in 10 days less. How many men were there initially? क्या बोला है, एक सर्टेन नंबर ऑफ मैन, कितना है वो नंबर वो तुम्हें नहीं बोला है, एक सर्टेन नंबर ऑफ मैन बोला है, एक काम को 40 दिन में ख़त्म कर रहा था। अगर आठ लोग ज़्यादा होता, आठ लोग ज़्यादा होता तो जो दिन है वो दस दिन कम लगते, मतलब तीस दिन लगते। How many men were there initially. तो यहाँ से ये भी रिलेशन आता है और एक रिलेशन यहाँ से आता है, जब टोटल वर्क कांस्टेंट रहता है, टोटल वर्क जब कांस्टेंट होता है तब क्या होता है, मैन और डेज के बीच में भी इन्वर्स रिलेशन होता है, ये भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। फिर से क्यों, फिर से हम इस क्वेश्चन को रेशियो से करने वाले हैं, तुम लोग समझ गए होंगे। तो मैं अगर D1 D2 ले लूँ, D1 D2 का रेशियो ले लूँ, तो पहले कितना लगता था, पहले 40 दिन लगता था और अब कितना लगेगा, 30 दिन। तो रेशियो क्या आ गया, four is to three, four is to three. तो इसी हिसाब से अगर मैं चेंज कर दूँ, एम वन एम टू क्या हो जाएगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, एम वन एम टू उल्टा हो जाएगा, three is to four, three is to four हो जाएगा। तो ये जो एक यूनिट का गैप है, इस एक का वैल्यू कितना तुम्हें बोल दिया है, इस एक का वैल्यू बोल दिया है एट मैन, एट मैन मोड यहाँ पे बोल दिया है इस एक का वैल्यू क्या है, एट मैन। तो तुम्हें क्या निकालना है, तुम्हें बोला इनिशियली कितना था, तो तुम्हें इनिशियली तीन का वैल्यू निकालना है, तीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर मैन। तो आंसर क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी ट्वेंटी फोर। क्लियर। अगर तुम्हें पूछता लास्ट में जो आठ मैन ज़्यादा है, सेकेंड इक्वेशन में कितना, सेकेंड कंडीशन में कितना मैन ज़रूरी था, तो चार का वैल्यू निकाल देते, थर्टी टू आंसर हो जाता।
क्लियर है? तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया, 24। देखा कितने इजीली हो गया रेशियो से। इसको और किसी तरीके से करने जाते तो ज़्यादा दिक्कत होता, एक्स पकड़ के करने जाते तो बहुत दिक्कत हो जाता। एक्स पकड़ के नहीं करना है, क्वेश्चन को जल्द से जल्द सॉल्व करना है। इन सब क्वेश्चन को time and work एक ऐसा चैप्टर है, ज़्यादा कुछ उल्टा सीधा कॉन्सेप्ट नहीं है, कुछ टफ कॉन्सेप्ट नहीं है, सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट है। याद रखोगे, थोड़ा प्रैक्टिस करोगे तो ओरली कर पाओगे एग्जाम में। इतना बोल सकता हूँ, time and work का 95% क्वेश्चन ओरली बन जाता है अगर थोड़ा प्रैक्टिस कर लो, थोड़ा ज़्यादा भी नहीं, थोड़ा प्रैक्टिस करना होगा, कर लोगे उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या बोला है, 15 men can finish a piece of work in 40 days. The number of days after which 5 men should leave the work so that the work is finished in 45 days altogether. यहाँ पे एक बात कमेंट में बताना, कौन लोग पहले से मेरा क्लास कर रहा है, मतलब कौन लोगों ने ऐसा है जो परसेंटेज का भी क्लास किया, प्रॉफिट लॉस का भी किया। जो लोगों ने किया है उन लोगों को पता है कि मैं एलिगेशन जो प्रोसेस होता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा जोर डालता हूँ, क्योंकि एलिगेशन एक ऐसा मेथड है, एक ऐसा प्रोसेस है जो हर एक चैप्टर में यूज़ हो जाता है अरिथमेटिक का। ऐसा कोई चैप्टर शायद है नहीं जहाँ पे एलिगेशन नहीं लगता है। जैसे ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन वो बोल सकते हैं एलिगेशन से कैसे होगा, चलो दिखाता हूँ, दिखाता हूँ। ये वाला क्वेश्चन भी एलिगेशन से ही हो जाएगा। 15 men can finish a piece of work, क्या बोला है, 40 डेज में खत्म कर रहा है, लेकिन तुम्हें ये पूछा है कि कितने दिन बाद 5 लोग को चले जाना है ताकि जो टोटल काम है वो 45 डेज लगे खत्म होने में, पूरा काम खत्म होने में 45 डेज लगे। तो यहाँ पे मैं दो चीज़ एज्यूम करूँगा। एक तो मैं एज्यूम करूँगा 5 लोग चले जाएंगे मतलब 10 रह जाएंगे। तो एक तो मैं ये एज्यूम करूँगा कि एक कंडीशन ऐसा है कि 15 लोग ही 45 डेज तक काम करेंगे, तो कितना यूनिट काम होगा, 675 यूनिट। अच्छे से समझना। दूसरा कंडीशन में ये एज्यूम कर रहा हूँ कि फिफ्टीन, 15 नहीं, यहाँ पे 10, रुको, सेकेंड कंडीशन में क्या एज्यूम कर रहा हूँ कि 10 लोग 45 दिन तक काम करेंगे, तो कितना यूनिट काम होगा, 450 यूनिट, ठीक है। बट एक्चुअल जो वर्क है वो कितना यूनिट का है, वो तो 15 मैन 40 दिन में खत्म करता है, मतलब जो एक्चुअल वर्क है वो कितना है, वो 15 इंटू फोर्टी है, दैट इज 600 यूनिट। तो अभी इसका हम अगर एलिगेशन लेंगे तो क्या आ जाएगा, एलिगेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से डिफरेंस कितना आएगा 75, और यहाँ से डिफरेंस कितना आएगा 150। तो 150 इज टू सेवेंटी फाइव क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, रेशियो क्या हो जाएगा, टू इज टू वन। मतलब जो काम है वो two is to one unit में बटेगा। किस हिसाब से, पंद्रह लोग जो है वो दो पार्ट का काम करेंगे, दो पार्ट काम करेंगे, और दस लोग जो है वो एक पार्ट काम करेंगे। मतलब टोटल दिन जो है 45 डेज जो है ये भी two is to one ratio में बढ़ जाएगा। मतलब जो दो पार्ट है 45 डेज का, दैट इज 30 डेज, वहां पे कितना लोग काम करेंगे, 15 मेन काम करेंगे। और ये जो एक पार्ट है दैट इज 15 डेज, वहां पे कितने लोग काम करेंगे, 10 मेन काम करेंगे। तो क्या, क्या आंसर निक-, निकालने के लिए बोला था, कितने दिन बाद पांच लोगों को चले जाना है, तो आंसर हो गया 30 दिन बाद चले जाना है, 30 दिन बाद चले जाना है। देखा इस क्वेश्चन को तुम लोग किस तरीके से करते मुझे पता नहीं, लेकिन एलिगेशन से देखा कितने इजीली सॉल्व हो गया। ये जो यूनिट निकला इस यूनिट से ही हम लोग दिन को डिवाइड कर देंगे कि इसी हिसाब से दिन बढ़ जाएगा कि इतने दिन 15 लोग काम करेंगे, इतने दिन 10 लोग काम करेंगे। क्लियर हुआ एलिगेशन से किस तरीके से हो सकता है। इस टाइप का क्वेश्चन अगर आ जाए एग्जाम में तो याद रखना इस तरीके से एलिगेशन लगा के आंसर निकाल लेना, और किसी तरीके से करने जाओगे बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा, कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा, मत करना। बार बार बोल रहा हूँ मत करना, अच्छे से देख लेना, एलिगेशन लगा के कर लेना। और अगर कहीं पे डाउट है, कहीं पे भी कोई भी स्टेप में समझ में नहीं आया है तो कमेंट में वो पर्टिकुलरली मेंशन करना, ठीक है। तो नेक्स्ट सेशन में मैं उसको ज़रूर कवर करूँगा। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, a man and woman working together, a man and woman working together can do a certain work in 18 days. Their skills is doing the work are in the ratio three is to two. How many days will the woman take to finish the work alone? क्या बोला है, दोनों एक साथ काम करते हैं तो काम कितने दिन में खत्म होता है, काम कितने दिन में खत्म होता है, 18 दिन में काम खत्म हो जाता है। और दोनों का जो स्किल का रेशियो बोला है थ्री इज टू टू, स्किल का रेशियो मतलब एफिशिएंसी का रेशियो बोल दिया है यहाँ पे। तो तुम्हें man is to woman efficiency का रेशियो क्या बोला है, थ्री इज टू टू, और तुम्हें ये बोल रहा है कि दोनों एक साथ काम करते हैं, तो दोनों एक साथ कितने यूनिट काम करेंगे, 5 यूनिट। 5 यूनिट काम करते हुए 18 दिन में वो लोग खत्म करते हैं, तो टोटल मल्टीप्लाई बाई 18। अब इसको मल्टीप्लाई मत करो, ऐसे ही रहने दो। पूछा क्या है, how many days women take to finish the work alone, अकेले खत्म करना है ना, तो पूरा टोटल वर्क कितना निकला है, 18 इंटू फाइव। इसको खत्म करना है किसको, सिर्फ वोमेन को, जिसका एफिशिएंसी क्या है 2, तो 2 से डिवाइड कर दो, कितना आ गया 45 डेज। 45 डेज में खत्म कर लेगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई करने के लिए इसलिए मना किया, कर सकते हो यहाँ पे तुम 90 लिख सकते हो क्योंकि ये छोटा वैल्यू है, लिख के फिर भी कैलकुलेट कर पाओगे। लेकिन कभी क्वेश्चन में ऐसा आ जाए कि यहाँ पे कुछ बड़ा वैल्यू आ जाए, जहाँ मल्टीप्लाई करके एक लंबा वैल्यू आ रहा है, तो तब मल्टीप्लाई करना नहीं, ये बात समझो, क्योंकि हमें टोटल वर्क जो है, ये जो टोटल वर्क निकला है इसको हमें फिर से डिवाइड करना था, तो मल्टीप्लाई क्यों करें, वैसे ही रहने तो डिवाइड करके एक फाइनल एक ही बार मल्टीप्लाई करेंगे।
इसलिए मैंने बोला मल्टीप्लाई मत करना। अगर छोटा वैल्यू है तो ठीक है कर सकते हो, लेकिन बड़ा वैल्यू होगा तो मल्टीप्लाई मत करना। ये वाला जो ये सब कैलकुलेशन का प्रोसेस है जल्दी कैलकुलेशन को ख़त्म करने का, ये सब भी याद में रखना थोड़ा। चलो आगे देखते हैं। ये क्वेश्चन आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, अच्छे से देख लेते हैं इसको। क्या बोला है, a certain number of men can complete a job in 30 days. If there were 5 men more, it could be completed in 10 days less. How many men were there in the beginning? ठीक है, 30 दिन में ख़त्म करते हैं तो वही है डी वन डी टू ले लो, डी वन डी टू ले लो, 30 दिन में ख़त्म करते हैं और कितना 10 दिन कम लेंगे, मतलब 20 दिन में ख़त्म होगा सेकंड केस में। रेशियो क्या आ गया थ्री इज टू टू, तो एम वन एम टू का रेशियो क्या आ जाएगा, एम वन एम टू का रेशियो आ जाएगा two is to three, two is to three ratio आ जाएगा। ये जो एक यूनिट का गैप है ये कितना बोला है तुमको, 5 बोल दिया है, 5 मेन बोल दिया है। तो तुम्हें क्या पूछा है, how many men were there in the beginning. Beginning में 2 यूनिट था, 2 यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा 10 मेन। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन है 10। क्लियर है। इस तरीके का जो क्वेश्चन है, ये जो दिन और लोगों का ये जो क्वेश्चन है, उम्मीद है इस क्वेश्चन में कोई डाउट अब नहीं बचा। इस तरीके से इक्वेशन से रेशियो लेके तुम कर सकते हो, इक्वेशन नहीं रेशियो से तुम लोग कर सकते हो। इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये एक जगह याद रखना। दो चीज़ याद रखना, एक तो मैं बोल रहा हूँ जब टोटल वर्क कांस्टेंट होगा तो दो रिलेशन बनता है। टोटल वर्क जब कांस्टेंट होता है तब दो रिलेशन बनता है, एक तो जो डेज है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है मैंस के, नंबर ऑफ मैंस या फिर कुछ भी बोलो, इसका क्या लिखा मैंने, मैन के प्रोपोर्शनल, मैन, मैन के साथ ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये गया एक। दूसरा क्या, जो एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी जो होता है वो भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डेज के। मतलब ये मैं बोल सकता हूँ कि जो डेज है, टोटल वर्क अगर कांस्टेंट रहेगा तो जो डेज है वो दोनों के साथ, मैन के साथ भी एफिशिएंसी के साथ भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये चीज़ें, दो चीज़ें याद रख लेना। यहाँ से रेशियो निकाल के रेशियो से बहुत सारा क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व हो सकता है। उम्मीद है समझ में आया होगा ये सेशन तुम लोगों को, जो जितना क्वेश्चन मैंने कराया समझ में आया होगा। अगर कहीं पे कुछ भी डाउट है तो कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करते हुए जाना, दोस्तों को बताना कि इस तरीके से सेशन चल रहा है तो आके वो भी सब्सक्राइब करें, देखे सेशन। ठीक है, मैं मिलता हूँ तुम लोगों से फिर से नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए thank you and bye bye.